नमस्कार दर्शकों, आज हमारी चर्चा का विषय है, क्या हर फाइब्रॉइड की सर्जरी होनी चाहिए? हमारे पास बहुत सारे पेशेंट फाइब्रॉइड्स जो है उनका अल्ट्रासाउंड लेकर आते हैं और हमसे सलाह मांगते हैं कि क्या डॉक्टर इसको सर्जरी से निकालना चाहिए या नहीं। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इस चीज़ पे एक वीडियो बना दी जाए। फाइब्रॉइड जो है वह बच्चेदानी की रसौली होती है या जिसको हम एक बेनाइन ट्यूमर बोलते हैं। ये cancer नहीं होता, ये एक बेनाइन ट्यूमर होता है, यानी कि ये बहुत ज़्यादा फैलता नहीं है या पेशेंट को ज़्यादातर कोई प्रॉब्लम नहीं करता। 50% तक औरतों में फाइब्रॉइड पाए जाते हैं, यानी कि बच्चेदानी में एक आध रसौली 50% तक लेडीज़ में पाई जाती है। जो फाइब्रॉइड है उसकी लोकेशन, उसका साइज़, उसके सिम्टम्स, इन चीज़ों पे डिपेंड करता है कि इसको हमने कैसे मैनेज करना है। तो ज़्यादातर जो पेशेंट्स हैं जिनके बेबी नहीं होते उनके फाइब्रॉइड्स पाए जाते हैं। ऐसा माना जाता है, पुराने ज़माने में ऐसा कहा जाता था कि अगर बच्चेदानी बच्चा नहीं रखती तो वह फाइब्रॉइड रख देती है। फाइब्रॉइड जो है वो ऐसी लेडीज़ में ज़्यादा इसलिए होते हैं क्योंकि ज़्यादातर अगर एक बेबी होता है तो 9-10 महीने तक पीरियड नहीं आते, फिर उसके बाद लेडी बच्चे को दूध पिलाती है तो 6-8 महीने या साल भर और पीरियड नहीं आते, तो 2 साल पीरियड जो है एक तरह से बंद हो जाते हैं। मगर जो पेशेंट्स जिनके बच्चे नहीं होते उनको ज़रूरत से ज़्यादा पीरियड्स आते हैं, यानी कि जो ईस्ट्रोजन है उसकी मात्रा बॉडी में ज़्यादा रहती है, तो उससे जो है फाइब्रॉइड उत्पन्न होते हैं और उससे ही उनका साइज़ बड़ा होता है। यानी कि किसी की सर्जरी हो गई, उसके बाद उसको फिर भी बेबी नहीं हुआ तो उसके फिर से फाइब्रॉइड बनने की संभावना ज़्यादा होगी। अदरवाइज़ जिन पेशेंट्स की सर्जरी हुई होती है उनके फाइब्रॉइड निकले होते हैं और उनको हम सलाह देते हैं कि आप जल्दी से प्रेग्नेंट हो जाएं, तो वह 9 महीने और फिर उसके बाद 1 साल और उनको पीरियड नहीं आते, तो उनके फाइब्रॉइड बनने की संभावना कम हो जाती है। अब फाइब्रॉइड जो है उसको लेकर एक तो पैनिक सिचुएशन नहीं क्रिएट करनी चाहिए, क्योंकि फाइब्रॉइड 50% लेडीज़ को होते हैं। जैसे मान लीजिए हमारे शरीर पे तिल है तो हम उसको लेके कितना सीरियस होते हैं, अगर जब तक वो कोई प्रॉब्लम नहीं करता। अगर वो छोटा मोटा है तो उसके लिए ज़्यादा पैनिक सिचुएशन क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है। 99.9% इसका कोई cancer नहीं बनता है। अब बात आती है कि क्या फाइब्रॉइड रिमूव करने के लिए सर्जरी करवानी है या नहीं। ज़्यादातर ऐसी कश्मकश पहली बार में नहीं होती। ऐसी कश्मकश ज़्यादा उन लोगों में होती है जिनमें बार-बार फाइब्रॉइड बन रहे होते हैं। तो मैं एज अ डॉक्टर कैसे डिसाइड करती हूँ कि ये फाइब्रॉइड निकालने वाले हैं या नहीं? इसमें सबसे पहले एक फाइब्रॉइड मैपिंग होती है। मैपिंग यानी कि एक मैप बनाना या एक नक्शा बनाना कि फाइब्रॉइड कितने हैं, कहाँ कहाँ हैं, इनका साइज़ क्या है और जो बच्चेदानी के अंदर की लाइनिंग है इनको ये टच कर रहे हैं, पुश कर रहे हैं या नहीं।
बच्चेदानी की जो लाइनिंग है उसमें से पीरियड आते हैं। अगर मान लीजिए किसी पेशेंट का फाइब्रॉइड बच्चेदानी की लाइनिंग को पुश कर रहा होता है तो उसको पीरियड की प्रॉब्लम होती है, या वहाँ पर बेबी बैठने के लिए जगह नहीं बनती, या जब लेडी प्रेग्नेंट हो जाती है तो उसका जो सारा खून की परवाह है वह फाइब्रॉइड खींच लेता है और वो बेबी को प्रॉपरली नहीं जाता, या बच्चे के कमज़ोर होने की संभावना बढ़ जाती है। तो सबसे पहला ऐसा फाइब्रॉइड जो बच्चेदानी की लाइनिंग को पुश कर रहा है उसको हम निकालने की सलाह देते हैं। जो पेशेंट्स के फाइब्रॉइड बच्चेदानी की लाइनिंग से दूर हैं उनको हम फाइब्रॉइड निकालने की सलाह नहीं देते। अब फाइब्रॉइड के सिम्टम्स क्या हैं? फाइब्रॉइड प्रेशर सिम्टम कर सकता है। मान लीजिए किसी का है तो बच्चेदानी की लाइनिंग से दूर मगर है बहुत बड़ा, यानी कि 10 सेंटीमीटर, 12 सेंटीमीटर या 5-6 सेंटीमीटर से भी बड़ा, जो दूसरे अंगों पर जाकर जोर डाल रहा है, यानी कि फाइब्रॉइड लेट्रिन के रास्ते पे जोर डाल रहा है या पेशाब की थैली पे जोर डाल रहा है, या यूरेटर यानी कि जो किडनी से पाइप जाकर पेशाब की थैली में जुड़ती है उसमें जाकर यूरिनरी ब्लैडर को पुश कर रहा है। तो ऐसे जो फाइब्रॉइड्स हैं जो दूसरे ऑर्गन्स के ऊपर प्रेशर सिम्टम डाल रहे हैं उनको निकालने के लिए हम सलाह देते हैं। फिर पेशेंट्स के सिम्टम पे भी डिपेंड करता है। कुछ पेशेंट्स को फाइब्रॉइड के कारण पेन होती है और ऐसे पेशेंट्स को भी हम जो सिम्टोमेटिक हैं उनको हम फाइब्रॉइड निकालने की सलाह देते हैं। अब कुछ पेशेंट्स ऐसे होते हैं जिनके पास एक अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट होती है, एक फाइब्रॉइड है 2-3 सेंटीमीटर का है, बिल्कुल बच्चेदानी के बाहर पड़ा हुआ है। ऐसे पेशेंट एक तरह के कैंसर फोबिया से हमारे पास आते हैं कि ये तो जी रसोली हो गई, अब इसको तो निकालना ही पड़ेगा, इसको निकलवा देते हैं, ये कुछ बन ना जाए। तो ऐसे पेशेंट्स को हमें बहुत समझाना पड़ता है और वह डॉक्टर टू डॉक्टर घूमते रहते हैं क्योंकि उन्हें इस चीज़ का डर लगता है। तो फाइब्रॉइड जो बच्चेदानी के बाहर हैं और छोटे हैं उनको तो बिल्कुल भी निकालने की ज़रूरत नहीं है। अब फाइनली जो फाइब्रॉइड की सर्जरी है वह किस माध्यम से होनी चाहिए? दो तरह से ही हम सर्जरी कर सकते हैं, या दूरबीन से कर सकते हैं या पेट खोलकर कर सकते हैं। जो भी अगर सर्जन स्किल्ड है तो बड़े से बड़े फाइब्रॉइड भी वह दूरबीन द्वारा निकाल सकते हैं। प्रॉब्लम आती है मल्टीपल फाइब्रॉइड्स में, यानी कि एक बच्चेदानी में कम से कम 15-20 फाइब्रॉइड हैं, बहुत ज़्यादा हैं, अलग-अलग जगह पे हैं, तो उसमें ओपन और लेप्रोस्कोपिक सर्जरी दोनों ही चैलेंजिंग होंगी और ऐसे फाइब्रॉइड निकालने के बाद बच्चेदानी में काफ़ी स्कार भी आ जाते हैं। अब Fibroid Surgery के बाद कुछ पेशेंट्स को बहुत जल्दी होती है कि हम तुरंत प्रेग्नेंट हो जाएं, तो फाइब्रॉइड की सर्जरी के बाद हमारी ये सलाह रहती है कि एटलीस्ट जो पेशेंट्स की बच्चेदानी की जो अंदर की लाइनिंग है वह नहीं खुली है और फाइब्रॉइड की सर्जरी हुई है तो उनको एटलीस्ट 3 मंथ्स का गैप लेना चाहिए, और जो पेशेंट के बच्चेदानी के अंदर की लाइनिंग खुल चुकी है उनको एटलीस्ट 6 मंथ्स का गैप लेना चाहिए। इससे जो बच्चेदानी की जो वॉल है वह आपस में अच्छे से जुड़ जाएगी और वह हील हो जाएगी, और उसके बाद अगर पेशेंट प्रेग्नेंट होता है तो 9 महीने तक बच्चेदानी की काफ़ी सपोर्ट रहेगी। अगर पेशेंट प्रेग्नेंट होने में जल्दी करेंगे तो प्रॉपर हीलिंग नहीं हुई होगी तो बच्चेदानी के फटने का खतरा रहता है।
अब हमारे पास Fibroid Surgery के बाद पेशेंट्स आते हैं कि डॉक्टर क्या हम नॉर्मल डिलीवरी कर सकते हैं, तो जो सर्जन ने आपकी सर्जरी की है वह ही ये बात बता सकते हैं। कुछ डॉक्टर Fibroid Surgery के बाद सिजेरियन सेक्शन की सलाह देते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि अगर बच्चेदानी जो है वो कंट्रैक्ट और रिलैक्स करेगी तो उसके फटने का खतरा बढ़ जाएगा। ये जो ऑपरेटिंग सर्जन है वही बता सकते हैं। अगर पूरी पूरी तय खुली है और डॉक्टर को ये लगता है कि नॉर्मल डिलीवरी का रिस्क नहीं लेना है, बच्चेदानी के फटने का खतरा है, तो ऑपरेशन से ही बेबी ले लेना चाहिए। इसमें कोई वो नहीं होना चाहिए कि नहीं हम तो नॉर्मल डिलीवरी ही चाहते हैं। जैसे आपके डॉक्टर सलाह देते हैं आप वैसे ही इसको फॉलो कर सकते हैं। कुछ पेशेंट्स फाइब्रॉइड की दवाइयाँ खाना चाहते होते हैं कि हमारे रसौली गायब कर दीजिए, हमें इसकी मेडिसिन दे दीजिए। ज़्यादातर जो फाइब्रॉइड की को छोटा करने की मेडिसिन आती हैं वह उन पेशेंट्स के लिए यूज़फुल होती हैं जिनके फाइब्रॉइड सिम्टोमेटिक हैं। अगर मान लीजिए फाइब्रॉइड दूर है और बड़ा है मगर डॉक्टर पेशेंट सर्जरी नहीं चाहता तो बहुत बड़े फाइब्रॉइड के ऊपर दवाओं का असर नहीं होता। दवाएं लंबे समय तक खानी पड़ती हैं और ये दवाओं के साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं और ज़्यादातर ये दवाएं खाते खाते पेशेंट प्रेग्नेंट नहीं होता। तो सर्जिकल और मेडिकल मैनेजमेंट जो है वह जो पेशेंट्स बच्चा चाहते हैं उनके जो अगर दवाओं से हम फाइब्रॉइड को छोटा करने की कोशिश करते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा लाभ नहीं होता क्योंकि दवाएं खाते खाते पेशेंट प्रेग्नेंट नहीं हो सकते। फाइनली हम इस वीडियो के माध्यम से यही कहना चाहते हैं कि आप एक अच्छे फर्टिलिटी कंसल्टेंट के पास विजिट करें जो आपके फाइब्रॉइड को अच्छे से एनालाइज करें और आपको एक रूट पे डालें कि आपको इसको दवाइयों से ठीक करना है या आपको इसको सर्जरी से ठीक करना है या आपको इसको लेके कुछ भी नहीं करना है। अगर आपको इस टॉपिक के ऊपर कुछ भी क्वेश्चंस हैं तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।